दोस्तों, यदि आपका bank account Central Bank of India में है और आप सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट लेना चाहते हैं तो फिर आपको सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के ब्रांच में जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के बैंक अकाउंट स्टेटमेंट ले सकते हैं। चलिए आपको कंप्लीट डिटेल में बताते हैं।
दोस्तों, आप मोबाइल में गूगल या फिर क्रोम को ओपन कर लीजिए। चलिए ओपन कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे टाइप कर लीजिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। आप यहाँ पर जैसे ही सर्च करेंगे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, यहाँ पर देखिए आ जाएगा central bank of India dot C O dot in. आप इस पर क्लिक कर लेंगे। चलिए क्लिक कर लेते हैं। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर इसको यहाँ से कट कर लीजिए। इसके बाद आप इस तरीका से स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है इंटरनेट बैंकिंग। आप इंटरनेट बैंकिंग पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करने के लिए आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए लॉगिन लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको डिटेल फिलअप करना है, तो जो भी आपके सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का इंटरनेट बैंकिंग का यूजर आईडी है आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। यहाँ पर लॉगिन पासवर्ड फिलअप कर लेंगे। इसके बाद जो भी कैप्चा कोड यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसको आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। दोस्तों, यदि आपने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, इंटरनेट बैंकिंग चालू नहीं किया है, तो किस तरीका से आप सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन करेंगे, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप लोग क्लिक करके जरूर देख लीजिए। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों, जो भी आपके सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के बैंक अकाउंट के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आप यहां पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। चलिए हम ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। यहां पर ओटीपी फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं हम सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन करने के बाद जो भी आपका अकाउंट नंबर है यहाँ पर वह शो करेगा। यदि आपका सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में दो अकाउंट है तो यहाँ पर दूसरा अकाउंट भी शो करेगा। चूंकि हमारा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में दो अकाउंट है तो यहाँ पर देख सकते हैं दोनों अकाउंट शो कर रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर अकाउंट स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पर अकाउंट नंबर के नीचे में देखिए लिखा है व्यू डिटेल्स, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका अकाउंट का डिटेल्स शो करेगा, जैसे कि यहाँ पर अकाउंट टाइप, इसके अलावा अकाउंट नंबर, यहाँ पर ब्रांच कोड, जो भी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के ब्रांच में आपका अकाउंट है वह ब्रांच का नाम, जो डेट में आपने अकाउंट ओपन करवाया है यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग डेट, साथ ही आपके अकाउंट में जो भी बैलेंस होगा यहाँ पर वह बैलेंस शो करेगा। चलिए इसके बाद आप इस तरीका से इसको स्क्रॉल कर लेंगे।
अब दोस्तों यहाँ पर अकाउंट स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर देखिए लिखा है स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखा है अकाउंट नंबर, तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ से आप अपना अकाउंट सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए लिखा है फॉर्मेट टाइप, तो आप यहाँ पर फॉर्मेट टाइप पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। सबसे पहला यहाँ पे ऑप्शन है डिस्प्ले ऑन स्क्रीन। यदि आप अकाउंट स्टेटमेंट को देखना चाहते हैं तो फिर आप यहाँ पर डिस्प्ले ऑन स्क्रीन को सेलेक्ट कर लेंगे। लेकिन दोस्तों यदि आप अकाउंट स्टेटमेंट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए पीडीएफ लिखा हुआ है, तो फिर आप यहाँ पर पीडीएफ में अकाउंट स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर पीडीएफ को सेलेक्ट करना होगा। इसके अलावा यदि आप एक्सेल में इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, तो आप यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लेंगे। यदि आप टेक्स्ट के रूप में इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो फिर आप यहाँ पर टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेंगे। मैं आपको यहाँ पर सलाह दूंगा कि यदि आप अकाउंट स्टेटमेंट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पीडीएफ को सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए हम यहाँ पर पीडीएफ को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखा है ट्रांजैक्शन फोर, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट फ्रॉम लिस्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन दिया हुआ है। सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर है करंट पीरियड। यदि आपको जब से आपने अकाउंट ओपन किया है तब से लेकर के अभी तक का आपको अकाउंट स्टेटमेंट चाहिए तो फिर आप यहाँ पर करंट पीरियड को सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से। लेकिन दोस्तों यदि आप चाहते हैं अपनी मर्जी से date wise account statement download करने के लिए तो फिर आप यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए जैसे कि हमें यहाँ पर फिलहाल करंट पीरियड का अकाउंट स्टेटमेंट डाउनलोड करना है तो हम यहाँ पर करंट पीरियड को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं अकाउंट स्टेटमेंट हमारे मोबाइल में डाउनलोड हो गया है और यह ओपन हो चुका है। अकाउंट स्टेटमेंट में यहाँ पर आपका ब्रांच का नाम शो करता है। इसके अलावा आपका नाम, साथ ही आपका एड्रेस यहाँ पर लिखा होगा अकाउंट स्टेटमेंट में। इसके अलावा जब से आपने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट ओपन किया है उस डेट से लेकर के आज तक का आपको यहाँ पर अकाउंट स्टेटमेंट शो करता है, जिसमें कि आपको पूरा डिटेल लिखा होगा। यहाँ पर अकाउंट स्टेटमेंट में जो भी डेट में आपके अकाउंट में कोई पैसा क्रेडिट हुआ है या फिर आपके अकाउंट से पैसा डेबिट हुआ है, यहाँ पर वह डेट वाइज लिखा होगा। साथ ही यहाँ पर कितना रुपए आपके अकाउंट में क्रेडिट हुआ है या फिर डेबिट हुआ है, यहाँ पर डिटेल लिखा हुआ रहता है। तो इस तरीका से आप लोग जब से अकाउंट ओपन किया है उस डेट से लेकर के आज तक का अकाउंट स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि particular date wise account statement download करने के लिए, इसके लिए आप यहाँ पर देखिए लिखा है ट्रांजैक्शन फोर और यहाँ पर आप क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों आप यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लीजिए।
जैसे आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर देखिए डेट सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा। तो जो डेट से आपको अकाउंट स्टेटमेंट चाहिए, यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है फ्रॉम डेट, तो आप यहाँ पर फ्रॉम डेट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आप डेट सेलेक्ट कर लीजिए, आपको कब से अकाउंट स्टेटमेंट चाहिए। जैसे कि हमें यहाँ पर एक मई से अकाउंट स्टेटमेंट चाहिए तो हम यहाँ पर एक तारीख सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से। इसके बाद सेट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है टू डेट, तो आप यहाँ पर टू डेट पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ से आप डेट सेलेक्ट कर लीजिए, आपको कब तक का अकाउंट स्टेटमेंट चाहिए। जैसे कि हमें यहाँ पर एक जून तक का अकाउंट स्टेटमेंट चाहिए तो हम यहाँ पर एक तारीख सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद सेट पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं हमें यहाँ पर एक मई से लेकर के एक जून तक का अकाउंट स्टेटमेंट चाहिए, तो हमने यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, अकाउंट स्टेटमेंट पीडीएफ के रूप में आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा और यह ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो डेट हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया है उस डेट में जो भी ट्रांजैक्शन हुआ है यहाँ पर वह शो कर रहा है। यहाँ पर अकाउंट स्टेटमेंट में ब्रांच का नाम, साथ ही यहाँ पर आपका नाम, एड्रेस लिखा हुआ रहता है। कहीं भी आपको अकाउंट स्टेटमेंट प्रूफ के रूप में देना है तो आप इस तरीका से डाउनलोड करके इसे प्रिंट करा करके अकाउंट स्टेटमेंट को प्रूफ के रूप में दे सकते हैं। दोस्तों मैंने आपको यहाँ पर अकाउंट स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए बता दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए नीचे में एक ऑप्शन और आपको शो करता है, यूजर कस्टमाइज अकाउंट स्टेटमेंट। यदि आप यहाँ पर इसको सेलेक्ट करते हैं, अब दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। यदि आप अकाउंट स्टेटमेंट जो डाउनलोड करना चाहते हैं उसमें आप चाहते हैं कि पूरा डिटेल नहीं रहे तो आप यहाँ से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हम चाहते हैं कि अकाउंट स्टेटमेंट जो डाउनलोड हो उसमें सिर्फ डेबिट अमाउंट शो करे या फिर या फिर क्रेडिट अमाउंट शो करे या फिर बैलेंस शो करे या फिर यहाँ पर होल्ड अमाउंट शो करे, तो आप यहाँ से इसको पार्टिकुलर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर डेबिट अमाउंट सेलेक्ट करते हैं, इसके बाद सबमिट पे क्लिक करते हैं। जैसे हमने यहाँ पर सबमिट पे क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हैं सिर्फ हमारे अकाउंट से जो भी डेबिट हुआ है यहाँ पर वह अकाउंट स्टेटमेंट में शो कर रहा है, बाकी डिटेल यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। तो इस तरीका से आप लोग यहाँ पर पार्टिकुलर अपनी मर्जी से भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको क्या अकाउंट स्टेटमेंट में चाहिए। तो दोस्तों इस तरीका से आप लोग सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट घर बैठे मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। अकाउंट स्टेटमेंट के लिए आपको ब्रांच में जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको इंटरनेट बैंकिंग से लॉग आउट कर लेना है। लॉग आउट करने के लिए यहाँ पर देखिए लिखा है लॉग आउट, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं हम सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के इंटरनेट बैंकिंग से लॉग आउट हो चुके हैं। उम्मीद है कि दोस्तों मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। आपके मन में सवाल लगता है तो comment करना मत भूलिए, आपके comment का जवाब हम जरूर देंगे। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना मत भूलिए। फिर मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। बाय, टेक केयर।